Class one, subject maths, topic after, before, between. After means कि जो हम काउंटिंग लिखते हैं उस काउंटिंग के बाद उसका next number, this is called after. And before means जो काउंटिंग हम लिखते हैं उससे पहले जो वर्ड आता है उसे हम Before कहते हैं। और Between कहते हैं कि वन काउंटिंग लिखने के बाद सपोज़ आपने टू लिखा, टू के बाद में एक बॉक्स बना के फिर हम फोर लिखेंगे, तो टू एंड फोर के Between, Between मीन्स बीच में क्या आता है उसे हम कहते हैं Between. सबसे पहले After, Before, Between करने के लिए हम वन से लेके टेन तक काउंटिंग लिखेंगे। Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. अब एट, एट का After क्या होता है? After मीन्स बाद में। एट के बाद क्या आता है? नाइन। अब नाइन के बाद क्या लिखा है इस काउंटिंग में देखकर बताएंगे, टेन। अब थर्टी एट नहीं लिखा हुआ इसमें, तो हम क्या लिखेंगे? थर्टी एट। थर्टी एट के बाद क्या आता है? Thirty nine. Forty eight, forty eight के बाद फोर्टी नाइन, फिफ्टी फाइव के बाद फिफ्टी सिक्स। इसमें हम क्या करते हैं, वंस नंबर जो होता है उसका नेक्स्ट नंबर लिखते हैं। जैसे एट है, थ्री का थ्री एज यूजुअल लिखेंगे और एट के बाद हम नाइन लिखेंगे। ऐसे ही हम Before, इसके After का हम है ट्वेंटी नाइन, नाइन के बाद क्या होता है? ज़ीरो, और टू के बाद क्या होता है? थ्री, तो थ्री लिखेंगे और नाइन के बाद ज़ीरो आएगा तो ज़ीरो। थ्री के बाद क्या आता है? फोर, और नाइन के बाद ज़ीरो। फोर्टी नाइन तो फोर, फोर के बाद फाइव ज़ीरो, फाइव के बाद सिक्स ज़ीरो, सेवन के बाद एट और नाइन के बाद ज़ीरो। तो ये हमारा After का, ये इसकी टेक्निक है। Between नाइन, नाइन के बाद क्या है? नाइन के बाद टेन और टेन के बाद eleven, nineteen, twenty, twenty one, seventy three, seventy four, seventy five, sixty five, sixty six, sixty seven, seventy eight, seventy nine, eighty. Means जैसे हमने सेवेंटी थ्री लिखा तो सेवन हम एज यूजुअली लिखेंगे, थ्री के बाद वाला नंबर चेंज हो जाएगा तो वो सेवेंटी फोर बन जाएगा। अब Before, Before में हम अपर नंबर लेते हैं सिक्स, सिक्स से पहले क्या आता है? फाइव। देखिए सिक्स से पहले फाइव, अब हम ऊपर जाएंगे, After में हम नीचे का लेते हैं और Before में हम ऊपर का लेते हैं। सेवनटीन, सेवनटीन से पहले क्या आता है? Sixteen. Thirty two, thirty two से पहले क्या आता है? थर्टी वन। एट्टी फोर से क्या आता है? Eighty three. And sixty eight के बाद क्या आता है? सिक्सटी सेवन। इसमें इसकी भी एक टेक्निक है, जैसे सिक्स है, सिक्स का आपने ऊपर ले लिया, अब वन का हम एज इज, मतलब एज इट इज़ वन लिख लेंगे और सिक्स के ऊपर क्या आता है, सेवन के ऊपर क्या आता है? सिक्स। अब हमने थ्री एज इट इज़ लिख लेंगे, टू के ऊपर क्या आता है? वन, एट हम एज इट इज़ लिखेंगे और फोर के ऊपर क्या आता है? थ्री, और सिक्स एज it is लिखेंगे और एट के ऊपर क्या आता है? सेवन, तो सिक्सटी सेवन। तो आपको इसकी टेक्निक भी पता चल गई कि कैसे हम पहचानते हैं आफ्टर, Before, Between. और आफ्टर मीन्स होता है बाद में, Between होता है बीच में और Before होता है पहले। Thank you बेटा।